अब मान लीजिए दो बच्चियाँ हैं, सृष्टि और दृष्टि। ये दोनों ही अपने घर से विद्यालय को निकली हैं और उनका ग्राफ कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। वही हमने एक्स अक्ष में समय दर्शाया है, वाई अक्ष में दूरी। दूरी तो विद्यालय की बहत्तर मीटर ही थी। इस ग्राफ से हम देखें तो सृष्टि का जो ग्राफ बन रहा है सरल रेखा का, उसका कोण एक्स अक्ष के साथ कम है, जबकि दृष्टि का जो ग्राफ बना है सरल रेखा का, वो एक्स अक्ष के साथ ज़्यादा कोण बना रहा है। अब इस ग्राफ को देखकर बताइए कि दोनों में से किसकी चाल अधिक होगी, मतलब कौन पहले स्कूल पहुंच पाएगा। तो ग्राफ से भी देखकर हम ये बता सकते हैं कि किसकी चाल अधिक है। अभी मैंने आपको बताया था कि चाल जो होता है वो निर्भर करता है बनाए गए ग्राफ के ढाल पर। तो जिसका कोण कम है यानी कि उसका ढाल भी कम है, और ढाल कम है तो उसका चाल भी कम होगा। तो इस प्रकार हम ग्राफ को देखकर ये कह सकते हैं कि दृष्टि का चाल सृष्टि की तुलना में अधिक है। वैसे यहाँ ढाल की बात ना भी करें और सीधे ग्राफ को भी देखें तो इससे भी समझ में आ जाता है कि दूरी तो दोनों ने बहत्तर मीटर की ही तय की, लेकिन दृष्टि को तय करने के लिए सिर्फ चार मिनट लगे, जबकि सृष्टि को तय करने के लिए छः मिनट लगे। तो दृष्टि ने कम समय में ज़्यादा दूरी तय की, जबकि सृष्टि ने ज़्यादा समय में वही दूरी तय की। तो हम जानते हैं कि जो चाल है वो समय का भी फैक्टर है। तो इस तरीके से भी हम सिर्फ ग्राफ को देख के कैलकुलेट कर सकते हैं कि उसका चाल कैसा होगा और कितना होगा। इस ग्राफ से हम दो अलग-अलग वस्तुओं की गति के चाल की तुलना कर सकते हैं, लेकिन इस ग्राफ में हम देख रहे हैं कि दोनों ही जो आंकड़े हैं वो वही दोनों अक्षों के बीच में बनाए गए हैं, वही समान पैमाने दोनों के लिए इस्तेमाल हुए हैं। इसलिए हम यहाँ पर तुलना कर सकते हैं केवल ढाल को देखकर, केवल कोण को देखकर। लेकिन यही आंकड़े यदि दो अलग-अलग पैमानों में बनाए जाते तब हम उनकी तुलना कभी भी नहीं कर सकते थे। अब आइए हम एक समान गति में और ग्राफों का अध्ययन करते हैं। गति तो एक समान ही है, लेकिन चलते-चलते यदि वस्तु रुक जाए कुछ समय के लिए, उस समय इसका ग्राफ कैसे दिखेगा? आंकड़े वही ले लेते हैं हम, बस यहाँ पर हम ये देखते हैं कि कुछ समय के लिए वस्तु रुक गई है। उस समय मान लीजिए दो से लेकर चार के बीच में एक समान गति कर रही है, वही अंतर है बारह बारह मीटर का, तो बारह चौबीस हम आगे बनाएं। लेकिन चार से लेकर आठ मिनट के बीच में वस्तु ने गति करना बंद कर दिया, या कोई विद्यार्थी है वो स्कूल जा रहा है और थोड़ा थक गया और आराम कर लिया, उस समय चार मिनट में भी उसकी स्थिति वही थी जो कि आठ मिनट में रहेगी। इसलिए यहाँ पर ग्राफ जो है वो x अक्ष के समांतर हो जाएगा, इसका कोई भी ढाल x अक्ष के साथ नहीं होगा। और इस प्रकार ये जो समांतर ग्राफ बनेगा x अक्ष के, वो स्थिर अवस्था को दिखाएगा जब उस समय कोई गति नहीं हुई। उसके बाद चार मिनट के बाद उस विद्यार्थी ने, उस बच्चे ने चलना शुरू कर दिया, तो फिर हम एक सरल रेखा ग्राफ बनाएंगे जिसका ढाल होगा x अक्ष के साथ। तो इस प्रकार गति करते समय रुके हुए स्थितियों का भी ग्राफ बनाया जा सकता है। जब विद्यार्थी चलते चलते थोड़ी देर रुक जाए तो क्या होता है, क्या वो उसी समय में स्कूल पहुंच पाएगा? पहले उसने 12 मिनट में बहत्तर मीटर की दूरी तय की, लेकिन अब 4 से 8 मिनट तक वो रुक गए एक स्थान पर, तो क्या वो 12 मिनट में स्कूल पहुंच पाएगा? यदि वो समान चाल से चल रहा होगा तो 12 मिनट में नहीं पहुंच पाएगा। या तो उसको समान समय अंतराल में पहुंचने के लिए अपने चाल को बढ़ाना पड़ेगा, और यदि उसने चाल नहीं बढ़ाया तो वो निश्चित रूप से स्कूल पहुंचने के लिए लेट हो जाएगा। तो यहाँ ये ग्राफ से भी स्पष्ट नज़र आ रहा है कि पहले 12 मिनट में बहत्तर किलोमीटर दूरी तय कर रहा था, अब बहत्तर किलोमीटर दूरी तय करने के लिए उसे 16 मिनट लग रहे हैं। और ये अंतर आया है केवल इसलिए क्योंकि विद्यार्थी चलते समय रुक गया था। अब हम बात करते हैं असमान गति की, जिसमें कि समान समय अंतराल में वस्तु द्वारा असमान दूरी तय की जाती है। कभी दूरी बढ़ भी सकती है, कभी दूरी घट भी सकती है। तो इस स्थिति में जब हम ग्राफ बनाते हैं तो उसका कोई निश्चित पैटर्न नहीं होता। कभी हमको दूरी अधिक बढ़ती हुई, कभी घटती हुई नजर आएगी, क्योंकि इस समय वस्तु का चाल भी असमान होगा। तो इसका ग्राफ हम देखें तो कुछ इस प्रकार नजर आएगा। ज़रूरी नहीं है कि ग्राफ हमेशा ऐसा ही बने, ये कैसे भी इर्रेगुलर पैटर्न में हो सकता है। चाहे तो हम देखें कभी बढ़ता हुआ, कभी रुका हुआ, फिर बढ़ता हुआ, फिर घटता हुआ, इस प्रकार का ग्राफ भी बन सकता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि विभिन्न प्रकार के ग्राफों द्वारा हम वस्तु के चाल का अध्ययन कर सकते हैं, उनकी स्थिति को बता सकते हैं समय के साथ-साथ। अब हम असमान गति का एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए एक ट्रेन एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन की ओर रवाना होती है। ट्रेन कैसे चलना शुरू होती है? स्टार्टिंग में धीरे-धीरे चलती है, उसके बाद उसकी गति थोड़ी सी बढ़ जाती है, फिर वो एक निश्चित गति तय करती है और उसके बाद जब दूसरा स्टेशन आता है तो वापस उसकी गति धीरे-धीरे कम होने लगती है, यानी कि ब्रेक लगने लगता है।
तो यहाँ हमने देखा कि उसके वेग में परिवर्तन हो रहा है, कभी बढ़ रहा है कभी घट रहा है। और जब हम वेग में परिवर्तन को समय के साथ-साथ कैलकुलेट करते हैं तो ये एक नई राशि बनती है जिसे हम त्वरण के नाम से जानते हैं। और यदि सूत्र अनुसार देखें तो त्वरण बराबर होगा वेग में परिवर्तन अपॉन समय अंतराल। जब कोई वस्तु चलना शुरू की, उसका आरंभिक वेग कुछ होगा। फाइनली जब किसी, अ, दूसरे बिंदु पर, दूसरी स्थिति पर पहुंचती है तो उसका वेग कुछ अलग होगा, जिसे हम अंतिम वेग कहेंगे। तो त्वरण का सूत्र होगा आरंभिक वेग माइनस अंतिम वेग अपॉन समय अंतराल, यानी कि दोनों वेगों का हम अंतर लेंगे और उसको समय से भाग देंगे। तो इस प्रकार त्वरण का मात्रक हो जाएगा, वेग का मात्रक ऊपर लिखेंगे यानी कि मीटर प्रति सेकंड, और समय का मात्रक सेकंड। तो त्वरण का मात्रक होगा मीटर प्रति वर्ग सेकंड। मतलब त्वरण की गणना तभी कर सकते हैं हम जब वेग में परिवर्तन हो। अब वेग में परिवर्तन दो तरीके से हो सकता है, या तो वेग बढ़ सकता है या तो वेग घट सकता है। जब स्टेशन से गाड़ी रवाना हुई थी तब उसका वेग बढ़ रहा था, और जब दूसरे स्टेशन आया तो आपने देखा कि ब्रेक लगाने पर उसका वेग घट रहा था। क्योंकि वेग एक सदिश राशि है और हमने देखा वेग बढ़ भी रहा है और वेग घट भी रहा है, इन दोनों में अंतर हम कैसे लाएंगे? जब वेग बढ़ रहा हो, समय के साथ-साथ वेग में वृद्धि हो रही हो, तब हम उसे कहते हैं त्वरण। लेकिन जब वेग में कमी आए, समय के साथ-साथ वेग घट रहा हो, तब हम कहते हैं उसे मंदन। यदि हम त्वरण को ए से दर्शाते हैं, क्योंकि अंग्रेजी में त्वरण को एक्सेलरेशन कहते हैं, तो इसे डिनोट भी हम अंग्रेजी के स्मॉल लेटर अल्फ़ाबेट ए से दर्शाते हैं। तो यदि हम त्वरण को ए से दर्शा रहे हैं तो मंदन हम माइनस ए से दर्शाएंगे। माइनस साइन हमेशा विपरीत चीज़ों का घोतक होता है। त्वरण में वेग बढ़ता है इसलिए हमने धनात्मक लिया, मंदन में वेग समय के साथ साथ घटता है इसलिए हम इसे माइनस ए से दर्शाते हैं। यदि वेग में एक समान रूप से परिवर्तन हो तो उस गति को हम एक समान त्वरित गति कहते हैं। इस एक समान त्वरित गति को समझने के लिए आइए अब हम एक क्रियाकलाप देखते हैं।
कहा जाता है। वह बिंदु जहां पर वस्तु का कुल भार केंद्रित होता हुआ प्रतीत होता है, गुरुत्वीय केंद्र कहलाता है।
बच्चों, गुरुत्वीय केंद्र को समझने के लिए चलिए हम एक छोटा सा क्रियाकलाप करते हैं। और इसके लिए मेरे पास ये पाइप आप देख रहे हैं, इसे मैं अपनी इस फर्स्ट फिंगर पर इस प्रकार से संतुलित करने की कोशिश करूंगी, लेकिन इसे मैं इस कमरे में नहीं करूंगी। इसके लिए हम कमरे से बाहर चलते हैं।
इस क्रियाकलाप में दिए गए आंकड़ों के जरिए हम वेग और त्वरण को समझने की कोशिश किए। अब हम इन्हीं आंकड़ों के जरिए कुछ ग्राफ बनाते हैं। अलग-अलग स्थिति में ये ग्राफ किस प्रकार बनते हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं। ये एक समान त्वरित गति है, यानी कि त्वरण का मान एक समान होगा। समय के साथ-साथ त्वरण में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, जैसा कि आंकड़ों से भी स्पष्ट था। तो यदि हम इसका ग्राफ बनाएं, एक्स अक्ष में हम समय लेते हैं और वाई अक्ष में त्वरण को दर्शाते हैं, तो हम यहाँ पर देखेंगे त्वरण समय के साथ-साथ परिवर्तित नहीं हो रहा है, एक समान है। तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा? एक सरल रेखा होगी जो कि एक्स अक्ष के समय अक्ष के समांतर होगी। इसका एक्स अक्ष के साथ ढाल शून्य होगा। ये समय और त्वरण के बीच में एक्स अक्ष के समांतर बना हुआ सरल रेखा का ग्राफ एक समान त्वरित गति को दर्शाता है। अब ये जो सरल रेखा एक्स अक्ष के समांतर है, ये एक्स अक्ष के साथ जो क्षेत्रफल बनाती है, ये क्षेत्रफल क्या दर्शाएगी? इसके लिए हम ये दो बिंदु कंसिडर करते हैं ए और बी, और इसका एक्स अक्ष के साथ क्षेत्रफल निकालने के लिए हम ए बिंदु से एक लंबवत रेखा खींचते हैं एक्स अक्ष पर, और वैसे ही बी बिंदु से एक लंबवत रेखा खींचते हैं एक्स अक्ष पर। मान लीजिए ये ए बिंदु, अ, वाला जो रेखा है एक्स पक्ष अक्ष पे वो 4 पर मिल रहा है और बी वाला 8 पर मिल रहा है, मतलब 8 को दर्शा रहा है। क्योंकि ये क्षेत्रफल एक आयताकार रूप में है, तो आयताकार की का क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, तो हम इनके दोनों विमाओं को गुणा कर देते हैं, तो ये हो जाएगा A L into L M. A L का मान कितना दिख रहा है इस ग्राफ से देखें तो ये त्वरण का मान दर्शाया जा रहा है इस रेखा के द्वारा, तो ये है 4 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। और ये समय का अंतर यानी समय अंतराल होगा 8 माइनस चार सेकंड, यानी कि 4 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर को हम गुणा करेंगे 4 सेकंड से, तो आंसर हमें प्राप्त होगा 16 मीटर प्रति सेकंड, यानी कि 16 मीटर प्रति सेकंड ये दर्शाता है इस एक समान त्वरित गति का वेग। यह मात्रक से हमको समझ में आ रहा है मीटर प्रति सेकंड है, यानी कि ये मात्रक होगा वेग का।
तो इस प्रकार किसी भी एक समान त्वरित गति में जो त्वरण और समय का सरल रेखा ग्राफ होता है, उसका x अक्ष के साथ क्षेत्रफल वेग को दर्शाता है। अब नेक्स्ट ग्राफ देखते हैं हम वेग और समय का। आंकड़ों की सहायता से हमने ग्राफ तैयार किया। हमने देखा कि वेग 0.5 मिल रहा है, 1 मिल रहा है, 1.5। हमने y अक्ष में वेग दर्शाया है और x अक्ष में समय 2, 4, 6, 8। और इस प्रकार जो ग्राफ तैयार हुआ है वो भी एक सरल रेखा है, लेकिन इस सरल रेखा का x अक्ष के साथ कुछ ना कुछ ढाल बन रहा है। ये x अक्ष के साथ एक कोण बनाती हुई है। अब यदि मैं समय के साथ साथ वेग में परिवर्तन निकालूं, इसके लिए मैं दो बिंदु लेती हूँ इस ग्राफ में ए और बी, और इस ए बिंदु से मैं x अक्ष पे एक लंबवत रेखा खींचती हूँ और वैसे ही y पर भी खींचते हैं। बी बिंदु से भी एक लंबवत रेखा x पे तथा y पर खींचेंगे और जो y अक्ष का x अक्ष के साथ परिवर्तन होता है, यानी कि वेग बटे समय, ये इस ग्राफ का ढाल बताता है और यूँ कह सकते हैं ये ग्राफ का ढाल त्वरण को दर्शाएगा। तो यहाँ पर त्वरण बराबर होगा 1.5 माइनस ज़ीरो अपॉन सिक्स माइनस टू। इसको हल करेंगे तो वन अपॉन फोर मिलेगा। यदि हम वेग का मात्रक देखें तो मीटर प्रति सेकंड था और समय का मात्रक सेकंड। तो इस प्रकार इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंकिक मान मिलेगा 0.25 और मात्रक मिलेगा मीटर प्रति वर्ग सेकंड, और ये मात्रक है त्वरण का। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वेग समय ग्राफ में जो सरल रेखा मिलती है x अक्ष के साथ ढाल बनाती हुई, वो x अक्ष के साथ ढाल त्वरण को दर्शाता है। अब यदि हम इसी ग्राफ को देखें तो ये जो क्षेत्रफल है इस ग्राफ का x अक्ष के साथ, वो क्या दर्शाएगा? हम जानते हैं वेग के सूत्र अनुसार वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल, तो विस्थापन बराबर होगा वेग इंटू समय अंतराल। अब इस ग्राफ को हम देखें तो आ, इस जो एरिया हमको मिल रहा है, इस जो ग्राफ बनी है सरल रेखा, उसका x अक्ष के साथ बिंदु ए और बी के बीच में, तो ये दो भागों में बटी हुई है। ये एक त्रिभुज और एक आयताकार, दोनों के क्षेत्रफल का योग है। तो ये पूरे ग्राफ का इस क्षेत्रफल को यदि हम देखें तो ये दो भागों का योग है। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए आ, तो हम ये A B C D E का क्षेत्रफल निकालने के लिए आयात ए बी सी डी का क्षेत्रफल लेंगे और उसका योग करेंगे त्रिभुज ए डी ई के क्षेत्रफल से। आयात का क्षेत्रफल का सूत्र होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, तो हम लिखेंगे A B into B C. और त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड, यानी हम लिखेंगे half A D into D E. अब ए बी का मान कितना है और बी सी का मान कितना है, इसको ज्ञात करते हैं हम। तो ये का 0.5 ग्राफ से ही देखते हैं ये कहाँ पर टच कर रहा है, ये 0.5 होगा। इंटू बी सी का मान देखते हैं, बी सी बराबर है 4 प्लस हाफ ए डी का मान है 4, ए से लेकर बी तक की, ए डी तक की दूरी है 4, इंटू डी ई का मान है 1। अब इसको हम सरल करेंगे तो हमें मिलेगा 2 प्लस 2 यानी कि 4 मीटर। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये जो ग्राफ वेग और समय का बना है, जो एक सरल रेखा के रूप में है, एक्स अक्ष के साथ को ढाल बनाते हुए ये क्षेत्रफल दर्शाता है विस्थापन को। तो इस प्रकार हम ग्राफ से ही विभिन्न राशियों का कैलकुलेशन कर सकते हैं। यदि कोई वस्तु एक समान त्वरण ए से गति कर रही है, आरंभ में उसका वेग u है और t समय अंतराल बाद उसका वेग v हो जाता है और इस समय वस्तु में s विस्थापन होता है, तो गति के तीन समीकरण होंगे। पहला v is equal to u plus A T, दूसरा s is equal to U T plus half A T square, तीसरा v square is equal to U square plus two A S. अब आइए देखते हैं इन तीनों समीकरणों को हम वेग समय ग्राफ के द्वारा किस प्रकार ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसा हमने जाना कि एक समान त्वरित गति के लिए वेग समय ग्राफ एक सरल रेखा होती है जिसका x अक्ष के साथ कुछ कोण होता है। यहाँ पर हम x अक्ष में समय लेंगे, y अक्ष में वेग दर्शाते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि आरंभ में वस्तु का वेग u है, तो हम यहाँ पर इस y अक्ष में स्टार्टिंग पॉइंट को हम u लेंगे और यहाँ से हम ग्राफ बनाना शुरू करेंगे और ये ग्राफ एक सरल रेखा होगी जिसका x अक्ष के साथ समय अक्ष के साथ कुछ कोण होगा। तो इस प्रकार एक समान त्वरित गति का ग्राफ दिखाई देगा। हम इसको मार्क कर देते हैं। आरंभिक वेग u लिया है हमने और अंतिम वेग v।
ये स्टार्टिंग पॉइंट है O, मतलब यहाँ पर हम समय को शून्य ले रहे हैं और t समय बाद वस्तु कहाँ पहुँच रहा है, बी पोजीशन पर, मतलब ये जो समय अंतराल है वो t है। अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए हम B बिंदु से एक लंबवत रेखा खींचते हैं x अक्ष पर और वैसे ही y अक्ष पर। X अक्ष पर ये रेखा D पर इंटरसेक्ट कर रही है, मिल रही है, और y अक्ष पर ये E बिंदु पर मिल रही है जहां पर वेग v है। हम जानते हैं कि वेग समय ग्राफ का ढाल त्वरण को दर्शाता है, तो इस ग्राफ से यदि हम ढाल निकालें यानी कि त्वरण निकालें तो ढाल यानी कि त्वरण बराबर हो जाएगा। ढाल होता है y अक्ष का परिवर्तन x अक्ष के सापेक्ष, तो हम यहाँ पर लिखेंगे y में जो परिवर्तन है यानी कि BC और x में जो परिवर्तन है वो लिखूंगी AC, क्योंकि x अक्ष में A से C तक ही वस्तु चली हुई है। अब BC बराबर हम इस ग्राफ से ज्ञात करेंगे। B और C जो है ये आ, इस आ, ग्राफ से देखें तो ये होगा v माइनस you, जबकि AC बराबर तो OD ही है यानी कि समय का अंतराल, तो इसे हम लेंगे t। तो यहाँ से a बराबर हो जाएगा v minus u upon t और पक्षांतर करें तो AT बराबर हो जाएगा v माइनस you और इसको सरल करें तो हमें मिलेगा v बराबर u प्लस ए टी और ये गति का पहला समीकरण है। अब आइए दूसरा समीकरण ज्ञात करते हैं। ये जो ग्राफ में आकृति दिख रही है O A B D O, ये इस जो ग्राफ बना है सरल रेखा उसका एक्स अक्ष के साथ क्षेत्रफल को दर्शा रही है और ये एक्स अक्ष के साथ ग्राफ का क्षेत्रफल हम जान चुके हैं विस्थापन को दर्शाता है। तो यहाँ से हम देखें विस्थापन बराबर होगा आकृति O A B D O का क्षेत्रफल। अब ये जो आकृति है ये दो भागों में बटी हुई है, एक तो आयत ओ ए सी डी और दूसरा त्रिभुज ए बी सी। तो इन दोनों के क्षेत्रफल को यदि हम जोड़ दें तो इस आकृति का क्षेत्रफल हमको ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिखेंगे S बराबर आयत ओ ए सी डी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। अब आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, सूत्र लगा देते हैं, और त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है हाफ बेस इंटू एल्टीट्यूड। तो यहाँ पर हम लिखेंगे S is equal to O A into O D आयत का क्षेत्रफल, और त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए लिखेंगे half A C into B C. अब ये ओ ए कितना है, इस ग्राफ से देखें तो ओ से ए तक की दूरी ये तो आरंभिक वेग ही है, इसे हम लिखेंगे यू. ओ से डी ये समय अंतराल है, इसे लिखेंगे हम टी।
प्लस हाफ, अब ए सी का मान है जितना ओ डी है, इसको हम लिखेंगे टी। अब बी सी का मान है v माइनस यू. अब इसको हम हल करेंगे। हल करने के लिए हम गति के पहले समीकरण को देखते हैं। गति का पहला समीकरण है v is equal to U plus A T. तो यहाँ से v माइनस यू बराबर हो जाएगा ए टी। तो इस v माइनस यू के स्थान पर हम लिख देंगे ए टी। अब आगे सॉल्व करेंगे तो s is equal to होगा U T plus half A T into T, और फाइनली हमको मिलेगा s is equal to U T plus half A T square. और ये गति का दूसरा समीकरण है। गति का तीसरा समीकरण भी हम इसी ग्राफ से ही ज्ञात करेंगे। अब ये जो आकृति दिख रही है ओ ए बी डी, एक्चुअली ये ट्रैपेजियम है। तो यदि मैं ट्रैपेजियम के क्षेत्रफल का सूत्र लिखूं तो यहाँ पर ये जो ट्रैपेजियम है उसका क्षेत्रफल वो तो विस्थापन को ही बताएगा। तो विस्थापन बराबर हम लिख सकते हैं इस समलंब चतुर्भुज ओ ए बी डी का क्षेत्रफल। तो S बराबर हो जाएगा हाफ इंटू, या फॉर्मूला लगाएंगे समांतर भुजाओं का योग इंटू ऊंचाई। तो यहाँ पर इस चित्र में देखें तो समांतर भुजाएं कौन-कौन सी हैं, एक है ओ ए और दूसरा है बी डी। तो सूत्र लिखेंगे हम S is equal to half O A plus B D into इसकी ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई मतलब ये जो समांतर भुजाएं हैं उनके बीच की दूरी। ऊंचाई का मतलब यहाँ पर आप बी डी नहीं लिखेंगे, ये दो समांतर भुजाओं के बीच की दूरी होती है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर ओ डी। अब मान रख देते हैं तो जगह S बराबर half U plus V into T. अब फिर से हम गति के पहले समीकरण पर जाते हैं, v is equal to U plus A T. यहाँ से यदि हम समय का मान निकालें तो यह हो जाएगा v minus U upon A. तो t के स्थान पर हम यही मान रखेंगे, तो सूत्र हो जाएगा s बराबर half v plus U into v minus U. गणित का एक सूत्र है a plus B into A minus B, ये होता है a square minus B square के, तो वही सूत्र लगाते हैं हम। और यहाँ पर हम लिख सकते हैं s is equal to half v square minus U square upon two A. पक्षांतर करेंगे तो टू ए एस बराबर होगा v square minus U square. और यही गति का तीसरा समीकरण है जिसको हम आगे दूसरे रूप में भी लिख सकते हैं। यदि मैं u को पक्षांतर करके दूसरे पक्ष में लाऊं तो ये हो जाएगा v स्क्वायर बराबर u square plus two A S.
ये गति के तीनों समीकरण एक समान त्वरित गति को समझने के लिए बहुत ही आवश्यक है। साथ ही ये तीनों समीकरणों से जुड़ा हुआ आंकिक प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलता ही है। यदि आप आगे चलकर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, नेट की, जेई की, तो इसके प्रश्न आपको ज़रूर एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो आइए इन्हीं तीनों समीकरणों से जुड़े हुए कुछ प्रश्न सॉल्व करें। पहला प्रश्न, एक पिंड 4 मीटर प्रति सेकंड के वेग से गतिशील है। यदि उसका त्वरण 2 मीटर प्रति वर्ग सेकंड हो तो 5 सेकंड पश्चात उसका वेग तथा उसके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें। इस प्रश्न में दिया गया है पिंड का वेग u बराबर 4 मीटर प्रति सेकंड, त्वरण a बराबर 2 मीटर प्रति वर्ग सेकंड, अंतिम वेग ये हमको ज्ञात करना है और इसके द्वारा तय की गई दूरी भी हमको ज्ञात करनी है। समय दिया गया है t बराबर 5 सेकंड। यहाँ पर हम गति का पहला समीकरण इस्तेमाल करेंगे। गति के पहले समीकरण से v is equal to U plus A T, यहाँ पर सभी के मान रखने पर v बराबर हो जाएगा 4 प्लस टू इंटू फाइव यानी कि 4 प्लस टेन यानी कि 14 मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ से वस्तु द्वारा यहाँ से वस्तु का वेग हमें 14 मीटर प्रति सेकंड प्राप्त होगा। अब हम वस्तु द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करते हैं। दूरी ज्ञात करने के लिए हम गति के दूसरे समीकरण का इस्तेमाल करेंगे। गति के दूसरे समीकरण के अनुसार s is equal to U T plus half A T square. यहाँ पर भी सभी का मान हम इस समीकरण में रखेंगे और मान रखने पर हमें प्राप्त होगा s बराबर four into five plus half into two into five का वर्ग। इसे हल करेंगे तो हमें मिलेगा twenty plus one upon two into two into twenty five यानी कि ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव बराबर फोर्टी फाइव मीटर। यहाँ पर दूरी का मात्रक हम एसआई यूनिट में मीटर लेंगे तो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी 45 मीटर होगी। अतः हम कह सकते हैं 5 सेकंड समय पश्चात उस वस्तु का वेग 14 मीटर प्रति सेकंड तथा तय की गई दूरी 45 मीटर होगी। अगला प्रश्न, एक कार 4 मीटर प्रति वर्ग सेकंड की एक समान त्वरण से गतिमान है, तो गति प्रारंभ करने के 10 सेकंड बाद वह कितनी दूरी तय करेगी? इस प्रश्न में दिया गया है त्वरण a बराबर 4 मीटर प्रति वर्ग सेकंड, प्रारंभिक वेग u बराबर 0, समय 10 सेकंड, दूरी ज्ञात करनी है।
यहाँ पर हम गति के दूसरे समीकरण का इस्तेमाल करेंगे। S बराबर U T plus half A T square और मान इस समीकरण में रखने पर हमें प्राप्त होगा s बराबर zero into five plus one by two into four into दस का वर्ग। हल करने पर हमें मिलेगा s बराबर zero plus one by two into four into hundred. Solve करेंगे इसे आगे। S बराबर 200 मीटर। अतः कार के द्वारा तय की गई दूरी 200 मीटर होगी। अगला प्रश्न, एक गाड़ी 36 किलोमीटर प्रति घंटे की एक समान चाल से चल रही है। जब उसमें ब्रेक लगाया जाता है तो उसमें 0.5 मीटर प्रति वर्ग सेकंड का मंदन उत्पन्न हो जाता है। गाड़ी ने रुकने से पहले कितनी दूरी तय की होगी? इस प्रश्न में दिया गया है गाड़ी का प्रारंभिक वेग, यानी कि u बराबर 36 किलोमीटर प्रति आवर. अब किलोमीटर प्रति घंटा को हम ऐसा ही मात्रक में चेंज करेंगे, यानी कि मीटर प्रति सेकंड में। इसीलिए यहाँ पर किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम थाउजेंड से गुणा करेंगे और एक घंटे को सेकंड में बदलने के लिए हम 60 इंटू सिक्सटी करेंगे, क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड। तो u बराबर हो जाएगा 36 into thousand upon sixty into sixty metre प्रति सेकंड। इसको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा u बराबर 10 मीटर प्रति सेकंड। यहाँ पर गाड़ी में ब्रेक लगाया जा रहा है, यानी कि मंदन उत्पन्न हो रहा है, इसलिए हम यहाँ पर मंदन को ऋणात्मक चिन्ह द्वारा दर्शाएंगे। तो a बराबर हो जाएगा minus zero point five metre per second square. अब हमें जब गाड़ी में ब्रेक लगाया जाएगा तो गाड़ी विराम अवस्था में आ जाएगी, इसीलिए गाड़ी का अंतिम वेग यानी कि v बराबर हो जाएगा शून्य। हमें ज्ञात करना है इस गाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी। यहाँ पर हम गति के तीसरे समीकरण का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि समय यहाँ पर नहीं दिया गया है। कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पे गति का दूसरा समीकरण इस्तेमाल करना है या तीसरा। जब हमको दूरी निकालनी हो तो हम दोनों ही समीकरण इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जब समय ज्ञात हो या समय ज्ञात किया जा सकता हो तब हम दूसरे समीकरण का इस्तेमाल करते हैं। जहाँ पर समय नहीं दिया हो वहां पर हम तीसरे समीकरण का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर गति के तीसरे समीकरण से v square बराबर u square plus two A S, मान रखने पर जीरो स्क्वायर बराबर ten square plus two into minus zero point five into S.
यहाँ से हमें मिलेगा ज़ीरो बराबर hundred minus one S. Zero point five को टू से गुणा करने पर वन मिलेगा और यहाँ ऋणात्मक चिन्ह आ जाएगा। वन एस बराबर होगा सौ और एस बराबर होगा सौ मीटर, यानी कि यहाँ पर गाड़ी के द्वारा तय की गई दूरी 100 मीटर होगी। अब अगला प्रश्न देखते हैं जो कि ग्राफ पर आधारित प्रश्न है। किसी निश्चित दिशा में चल रहे कण की चाल समय ग्राफ नीचे चित्र में प्रदर्शित है। इस ग्राफ की सहायता से हमें 0 से 10 सेकंड में चली गई दूरी तथा कण की औसत चाल ज्ञात करना है। इसको सॉल्व करते हैं। S बराबर 0 से 10 सेकंड में चली गई दूरी। अब हम ग्राफ को देखते हैं। ये चाल समय ग्राफ है। यहाँ पर x अक्ष में समय दिया गया है सेकंड में और y अक्ष में चाल दिया गया है मीटर प्रति सेकंड में। इस ग्राफ के अनुसार हम जानते हैं चाल समय ग्राफ में ग्राफ का समय अक्ष यानी कि x अक्ष के साथ घिरा हुआ क्षेत्रफल दूरी को दर्शाता है। इसलिए दूरी ज्ञात करने के लिए हम इस क्षेत्रफल को ज्ञात करेंगे। ये क्षेत्रफल एक त्रिभुज आकार के रूप में है, इसीलिए तय की गई दूरी S बराबर होगी त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल। हम जानते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है हाफ आधार इंटू ऊंचाई। यहाँ पर आधार है OB और ऊंचाई है AL। ग्राफ से हम OB और AL का मान निकाल लेंगे। OB बराबर 10 सेकंड है, जबकि AL बराबर 12 मीटर प्रति सेकंड है और यह मान सूत्र में रखने पर हमें मिलेगा half into ten into twelve equal to sixty metre. अब 0 से 10 सेकंड में कण की औसत चाल कितनी होगी? औसत चाल का फॉर्मूला होता है तय की गई दूरी अपॉन कुल समय। इस ग्राफ से हम तय की गई कुल दूरी निकालते हैं। इस ग्राफ की सहायता से अभी हमने तय की गई कुल दूरी ज्ञात की, जो कि 60 मीटर थी। कुल समय ग्राफ से स्पष्ट है 10 सेकंड है। तो कण की औसत चाल होगी 60 अपॉन 10 इक्वल टू 6 मीटर प्रति सेकंड। इस तरह से हम ग्राफ की सहायता से किसी भी कण का औसत चाल और उसके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कर सकते हैं।
तो इस प्रकार हमने जाना कि यदि वस्तु की गति त्वरित है तो उसके वेग में परिवर्तन होता ही है। अब हम जानते हैं कि वेग एक सदिश राशि है, मतलब इसमें परिमाण भी है और इसमें दिशा भी है। तो जब इसमें परिवर्तन हो रहा है तो ये परिवर्तन तीन तरीके से हो सकता है। या तो सिर्फ परिमाण में परिवर्तन हो, या फिर दिशा में परिवर्तन हो, या फिर परिमाण और दिशा दोनों में परिवर्तन हो। चलिए एक उदाहरण सोचते हैं। यदि कोई वस्तु एक समान चाल से वृत्तीय गति कर रही है, वृत्तीय गति मतलब किसी एक बिंदु के चारों ओर घूमना, उसकी चाल नियत है। अब बताइए वो किस प्रकार त्वरित गति कहलाती है? उसका चाल तो नियत है, तो हम जनरली ये आंसर दे देते हैं कि वह एक ऐसी गति है जिसमें त्वरण नहीं हो रहा है, पर वृत्तीय गति एक त्वरित गति का उदाहरण है। क्योंकि हम यदि उसके चाल को देखें, चाल मतलब केवल मान, समय के साथ साथ दूरी में परिवर्तन का मान, तो उसकी चाल नियत है। लेकिन यदि हम वेग की बात करें तो उसकी दिशा में परिवर्तन हो रहा है। तो जब हम वेग ज्ञात करते हैं तो किसी भी वक्र का यदि वेग निकालना हो या वक्र की दिशा निकालनी हो तो हम उस पर एक स्पर्श रेखा खींचते हैं। तो यहाँ पर भी यदि वस्तु गति कर रही है तो उसका वेग निकालने के लिए हम उस बिंदु पर एक स्पर्श रेखा खींचेंगे। तो इस वृत्तीय मार्ग पर जिस बिंदु पर भी आप एक स्पर्श रेखा खींचेंगे तो वो उसके वेग को दर्शाएगी। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अलग-अलग बिंदु पर स्पर्श रेखा की दिशाएं अलग-अलग हैं, यानी कि वेग की दिशा अलग-अलग है, केवल उसका परिमाण एक समान है। तो यह भी एक समान त्वरित गति का उदाहरण है।